नमस्कार, स्वागत है आपका Live Khabar में और मैं हूं आपके साथ नाजनीन खान। तो चलिए रुख करते हैं खबरों की ओर। आस्था की नगरी प्रयाग में एक बार फिर गंगा जमुना तहजीब की मिसाल देखने को मिली। यहाँ के एहताशाम हुसैन रोज अपनी मोटरसाइकिल से शारीरिक रूप से अक्षम हिंदू ब्राह्मण को संगम तट तक छोड़ते और वापस लाते हैं। हुसैन की इस दरियादिली की चर्चा पूरे प्रदेश में हो रही है। हुसैन का ये कार्य समाज की एकता को बनाए रखने की एक मिसाल कायम करता है। वहीं प्रधानमंत्री की योजना स्वच्छ भारत मिशन की इलाहाबाद में धज्जियां उड़ाई जा रही है, जहां एक तरफ इलाहाबाद में कुंभ मेले की तैयारी पूरे जोरों शोरों से चल रही है, तो वहीं दूसरी तरफ लगा कूड़े का अंबार चिराग तले अंधेरे की कहावत को सत्य करता नजर आ रहा है। कुंभ मेला कार्यालय के प्रवेश मार्ग पर कूड़े का भंडार लगा हुआ है। कानपुर के चंद्रशेखर आजाद कृषि प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय के 20वें दीक्षांत समारोह में राज्यपाल माननीय राम नाईक जी ने शिरकत की। राज्यपाल ने छात्र छात्राओं को डिग्री और मेडल प्रदान कर सम्मानित किया और उनके उज्जवल भविष्य की कामना की। कार्यक्रम में राज्यपाल ने वहीं मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा बाबरी मस्जिद पर दिए गए फैसले की वो सराहना करते हैं।
विश्वविद्यालयों में शांति की बहुत आवश्यकता होती है और जो भी कारण हो वो दूर करने की आवश्यकता होती है और इसलिए जहाँ अच्छी बातें चल रही है उसका अभिनंदन करना भी चाहिए। इस भूमिका में मैंने अभिनंदन यहाँ के छात्रों का किया और ऐसे मामले जहाँ होते हैं स्वाभाविक एक पीड़ा होती है, वो पीड़ा भी मैंने व्यक्त की।
वहीं कानपुर में आधी रात को छावनी के जंगलों में खुली रिवॉल्वर और राइफल लेकर बदमाशों को ढूंढने उतरी पुलिस को कोई कामयाबी नहीं मिली। बता दें कि मामला कानपुर का है, जहां एक महिला की चैन लूटकर दो बदमाश जंगल की ओर भाग निकले। सूचना मिलते ही कई थानों की पुलिस ने छावनी क्षेत्र को जंगलों को चारों तरफ से घेर लिया और सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया, लेकिन बदमाश अंधेरे का फायदा उठाकर भाग निकले। बहरहाल पुलिस ने अब बदमाशों की बाइक के सहारे उनकी खोजबीन शुरू कर दी है।
दो बदमाश अंदर घुसे हैं, चैन स्नैचिंग करके लेडीज का पर्स उनके पास बरामद हुआ है और एक पल्सर बाइक है उनके पास रेड कलर की और पुलिस वाले को भी चोट भी आई है।
रवि भैया थोड़ा सर पीछे कीजिए।
तो हम लोग जब पता चला कि कोई बदमाश अंदर जंगल में घुसा है तो फोर्स के साथ में हम लोग लगे रहे पूरे गांव वाले।
रवि भैया रवि भैया। बस बस।